लालू जी का परिवार बस्ताचार के लिए जाना जाता है और आज नहीं पिछले 27 साल से लालू जी सिर्फ बस्ताचार के परतिक है लालू जी सी वी आई से जेल गए डीडी से जेल जाएंगे ये प्रंप्रा है उनके आपको नहीं आपके साथ स्वर्गिये कमला देवी के स्मृती में चिकित्सा शिवीर का योजन किया गया था जिसमें बिहार बीजेपी के प्रदेश सध्यक्ष समराट चौधरी भी शामिल हुए और इस दोरान समराट चौधरी ने एक बार फिर से लालू परिवार को लेकर बड़ा बयान दिया और सा आज नहीं पिछले 27 साल से लालू जी सिर्फ भस्ताचार के प्रतीक है और जन्ताजल उनाइटेटी ने तो उनको जेल में सरवा ही दिया कांग्रेस पाटी ने समाप्ती कर दिया कोई नहीं बात नहीं है लालू जी सीवी आई से जेल गए इडी से जेल जाएंगे यह प्रम कि सरकार शरीर के ऊपर पुरी ववस्था खड़ा नहीं कर पाया मेडिकल पैसलेटी पूरी तरह स्तापित नहीं कर पाया इसले सवाबी के आम लोगों को इसके लिए आगे आना पड़ी किसना भी मिल के लड़ो कोई फरक नहीं पड़ता है चालीस में इसले बार राजत का साथ ही बता दे कि लैंड फोर्ट जॉब मामले में लालू परिवार की मुश्किले एक बार फिर से बढ़ सकती है एडी की तरब से मंगलवार को यानि कि आज इस मामले में एक नई चार्ज शेट दायर की गई है इसमें लालू यादो की एक और बेटी हेमा यादो को भी आरोपी बनाया गया है ED की नई सप्लिमेंटरी चार्ज शीट में हिमा यादों के अलावा राबडी देवी, मीसा भारती, अमीत कात्याय, हिर्द्यानन चौधरी समेट कुल साथ लोगों को आरूपी बनाया गया है वहीं सूत्रों की माने तो इसमें दो कंपनी भी शामील है जिनका नाम फिलाल अभी असपस्ट नहीं हो पाया है ED की तरब से ये चार्ज शीट दिल्ली के राउट जेवेन्यू स्थित विशेज कोट में दायर की गई है कोट की तरब से ED को चार्ज शीट की ये कॉपी भी फाइल करने का अदेश दिया गया है अब इस मामले पर सुलह जैनवरी को अगली सुनवाई होगी इससे पहले 3 जुलाई को लैंड फोर जॉब मामले में तिजस्वी यादो को भी आरोपी बनाया गया था इस केस में तिजस्वी के अलावा 17 लोग शामील है तो अपने सुना बिहार बीजुपी के प्रदेश ध्यक्ष समराट चौधरी को जिन्होंने लालू परिवार पर निशाना साधितेवे का है कि लालू परिवार भ्रस्टाचार के लिए जाना जाता है और ये कोई नई बात नहीं है बलकि पिछले 27 सालों से लालू यादो भ्रस्टाचार के प्रतीक रहे हैं साथ ही उन्होंने जदियू और कॉंग्रिस को लेकर कहा कि जदियू ने लालू यादो को जेल भेजने का काम किया तो कॉंग्रिस ने इने समाप्त करने का काम किया है वहीं 2024 लोग सबाद चुनाओं को देकर समराच चौधरी ने कहा कि जैसे पिछले चुनाओं में राज़त का खाता नहीं खुला था वैसे ही इस बार जदियू का खाता नहीं खुलेगा फिलाल इस वक्त की खबर में इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें साथ ही हमारे यूटूब चैनल एक न्यूस 24 को सब्सक्राइब कर ले यदि आप हमें फेसूप कर देख पा रहे हैं तो हमारे फेसूप पीच को भी फॉलो करें और आसे ही तमाम खबरों के लिए बने रही हमारे साथ धन्यवाद